मने लागे हो कि राजनित्ती पाड़ एक सेवा में राजनित्य पाड़ मुझा तो यह फर्यात करें तो यह फर्यात नीं चवाप तरी तन पूप्स नमस्कार दर्शक विद्रप फर येक और स्वागच अपनू कारेगरम अती थीमा अती थीमा अमें एक विशिष्ट व्यक्तितोंने लईने आपनी समग सुपसी थीएच अने चर्चा करियेशे तेमना अनूभवो नी अने तेमने आपला समाज ने प्रदान नी दर्शक विद्रों आजे आपना स्टूडियो नी अंदर आपना कारेगरम नी अंदर अती थी थी थीमानी मंदरा आपीशे राजिव मिश्रजी ने आप जे ट्रेंडी अंदर सफर करो जो ते बद्धी जम्दाबाद डिवीजन नी अंतर गदाओ ता तरेक दरेक स्टेशन नूँ देखरे खराना राखनारी जे टॉप जे आफिसा चे ते राजिव मिश्रजी ने आपका जो भी स्टेडी हुआ और बहुत सारी सेवाय आपने डिवीजन को दिया है अपने टेक्निकल नॉलस अभी जाके जब एडमीन संबालना है और उसमें भी वेस्ट वेस्टन ड्रेलवे में जो सबसे एहमियत रखने वाला एमदाबाद डिवीजन जहां से बहुत सार कि वो भी बहुत माइना रखती है वेस्टन ड्रेलवे में कैसे मेनेज होता है यह सब दिवागी मैं भाती ड्रेल से पिछले बत्ते साह से जड़ा हुआ हूँ हूँ मैंने सन 1975 में इस्पिशिक डास अपरेंटिस के रूप में जमालपुर में जोइन किया था तो बहां पर म पूरे भारत के विविन जोन में काम करने का मुखा मिला। इसमें मुक्तिया मैंने उत्तर रेल्वी, RDSO, इर्मी, जमालपूर, वपस्चिन विड़्वे में कार किया है। इस पत पर जो मंदल लेट प्रबंदक का पत है इसमें टक्निकी के अलावा हमें मेनेजमेंट में काफी तक्ष्टा रखनी होती है। ये कारभार मैंने दो मेने पहले 17 मार्च को जोइन किया है। राजी जी मेरा खास ये सवाल है कि एमदबाद डिवीजन जो है वो वेश्टन वेल्वे में कितनी एहमियत रखता है। लेकि एमदबाद मंदल अभी कोई चार बश पहले ही बना है। एक अपरेल 2003 को इसका फॉर्मेशन हुआ था। लेकिन ये मंदल इस समय पश्चिम डिल्वे का सबसे बड़ा मंदल है। इसमें करीब 1550 किलो मीटर रूट किलो मीटर के ट्रैक पिछा हुआ है। और ये पूरे उत्तर गुजरात में फेला हुआ है। तदा कच चेरिया में फेला हुआ है। और जहां तक इसकी आमदली का सवाल है ये पश्चिम डिल्वे का सबसे ज़्यादा कमाने वाला डिविशन है। पिछले वर्ष 0607 में हमने 1855 करोड की कमाई करके थी पश्चिम डिल्वे के। तो इस हिसाब से ये गूट किलोमेटर में सबसे बड़ा है और आंदर ही में भी सबसे बड़ा है पश्चिम डिल्वे के। ऐसी कौन सी खास बात है एमदाबाद डिविजन की जो की बाकी डिविजनों से अलग होती है। एमदाबाद मंदल के विकास का एक मुख करण ये है कि हमें यहाँ पर काफी ओरिनेटिंग लोडिंग ट्रैपिक मिला है। माल डिपो की ढुलाई का सबस्याद है काम हमने यहाँ पर दो पोर्ट हैं कांडला पोर्ट और हुद्रा पोर्ट वहाँ पर सभी आयात का सामान आता है और यहां से जो निर्यात होता है बोती हो जाता है। तो उसमें हमें काफी फर्टिलाइजर, फूट ग्रेन, सीमेंट, कोल और सॉल्ट आधी की लोडिंग हमें हमें आपन मिली हैं जिससे हम लोग इन लक्षों को प्रात करने हमें सक्षम होएं। राजिव जी खास करके बहुत मतलब जब से लालू जी आये है, रेल मंत्री बने तब से अलग-अलग डिवीजन पे, अलग-अलग रेलवेश्टेशन पे कहीं ना कहीं उनके जो भी हैड होते हैं, उनकी एक सरप्राइज विजिट और उसमें भी खास करके मीडिया को लेके वो जो भी DRM होते हैं या स्टेशन सुपरिटेंडट होते हैं, वो करते हैं, कभी भी राजिव जी को नहीं देखा कि इस टाइप की, या तो आप दिखाना नहीं चाहते हैं, मीडिया को कि आप ये कर रहे हैं वहाँ जाके, या तो आप सुमड़ी में अपना काम जो करना है वो ही काम करते हैं सबसे ज्यादा रश पैसेंजरों का यहां पे रहता है, इस वेकेशन को लक्ष में लेके, क्या अलग सुविदा है पैसेंजरों को दी जाते हैं एक तो हम लोग ने समर स्पेशल्स चलाई हैं एमदबाद स्टेशन से पास होने वाली करीब 22 ट्रेने हम लोग चला रहे हैं और इस से अधिक से अधिक यात्रियों को हम सुद्धा बनान कर रहे हैं ये ट्रेने भारत के सभी बड़े नगरों से जुड़ी हुई हैं जैसे ओखा है, पोरबंदर है, मुंबाई, कोलापोर, नागपोर, इंदोर, जोडपोर, बीकाने, दिल्ली इस सब दिशाओं में हमने स्पेशल ट्रेन्स चुलाई हैं इसके अत्रिक जो हमारी रोज की चलना वाली ट्रेने हैं, उसमें हमने अत्रिक जिब्बे लगा रहे हैं अभी हम लोग करीब 20 जिब्बे रोज अत्रिक लगा रहे हैं और ये सभी टेनों में लगा रहे हैं हम लोग, सबस्यादा तीन डिप्पे हम लगा रहे हैं, ये सब पर क्रांती एक्सप्रेस एक है दिली के लिए उसमें लगा रहे हैं, इसके लावे एक आसन सोल जाना वाई ट्रेन हैं, उसमें भी तीन डिप्पे हम लोग लगा रहे हैं, सवना जैनती दाइधानी एक्सपेस में हम नो दो डब के लगा रहे हैं लोग शक्ति एक्समिन दो डब पे लगा रहे हैं और इसमेकर की बहुत सारी ठेहों में करीब 13 ठेहों में हम लोग अतरिक्त डब के लगा रहे हैं इस से आज ज़ित्सेय wordt गयात्यों को प्लेटफार्म के उपर ही कोलते हैं इससे कि उसके अंदर कोई अनादेकृत गूप से व्यक्ती ना गुज जाएं और जो लोग इंजल सेकेंड क्लास में बठाने हैं उनको पंतीवत करते हैं रेल्वेर प्रोटेक्शन पोर्स के मात्यम से और उसके वार उनको फर्स कम फर्स पर गाड़ीयों बठाने कोशिश करते हैं जिससे कोई अनादेकृत व्यक्ती या पुली या जो भी कोई एंटी सोचल एलिमेंट से वो मौके का फाइदा उठा करके सीटों को ग्रैब ना करें और जो हमारे पैसिंजर संग को परिशान ना करें आपने बताया राजी जी कि खास करके जब भी ट्रैन आदी है तो आरे पी एफ को अब तैनाद कर देते ताकि कोई या दिक्कत पैसिंजर को ना हो लेकिन मेरा सवाल है कि जो पीछे कुछ समय पहले एहमदाब पे बाम बलाश्ट हुआ था उस वक्त कहीं ऐसा लगा था कि रेलवे सुरक्षा तंतर शा सवाल है और जो हमारे जातियों कि शुरक्षा का सवाल है उसका जिम्मा पूर्ट से जो जी आर्पी होती है जो स्टेट गवर्रमेंट में पुलिस के अंदर काम करती है उसका होता है Railway Protection Force का काम सिर्फ railway property को बचाना है लेकिन हम लोग RPF का इस्तमाल करते हैं और उसको GRP को मदद दिलवाते हैं कहीं अगर कोई संदेदात में बढ़ती है वस्तू पड़ी हुई है या कोई संदेद के रूप में कोई व्यक्ति सामने आता है तो उसको हम लोग GRP को सौपते हैं और हमारे railway staff को भी हमेशा हिदाद रहती है कोई चीज हमेशा चुकनने रहें हम लोग public announcements करते हैं railway stations पर कि कोई लिए अगर अनादेखरी वस्तू पड़ी है तो उसको छुए ना क्योंकि वो बम हो सकता है लेकिन इसमें ये संबब नहीं है कि हम law and order अपने हाथ में ले लें और जो यात्री है या जो उनका सामान है उसको हम उसका गहन चेकिंग करें लेकिन फिर भी हम चाहते हैं कि आप station पर कुछ हम लोग plan बना रहे हैं कि इसमें जो number of entry and exit points है उनको कम किया जाए और उन इस्थानों पर जहां पर जो number of entry points कम हो जाएगा तो इसमें हम लोग metal detectors देना चाहते हैं अपने RPA personal को जो सामान को और प्रेक्ती को चेक कर सकें जैसा कि आप airports में देखते हैं और कुछ एक machine हम उस तरह की प्लान कर रहे हैं जो कि सामान का X-ray कर सकें लेकिन ये सब संभव 100% के लिए नहीं है इसको हम लोग random रूप से दपाएंगे क्योंकि हम्दाबाद station को ही लीजिए यहां बर करीब 85-90 जात्री प्रतिक दिन सफर करते हैं तो ये संभव नहीं है कि हम हर एक के सामान की तलाशी लें हर एक की तलाशी लें तो जहां तक संभव हैं हम लोग अपने जात्रीयों को भी सूचित करते हैं कि ध्यान रखी और अपने स्टाफ को भी रखते हैं लेकिन पूरते आइसमें हम तभी सक्षम होंगा जब जब जियार्प और पुलिस की तरफ से पूरी में दुख भी दरो अत्यारे चर्चा चाली रही छे अतीधी कारेगरा मिटले के गेस्ट अप देमा एम्दबाद तीविजनल रेल्वे मैंजर राजी मिस्टर साधनी सूरक्षागी से नी बातों करेश जमाने से एक कदम आगे बेस सर्विस, बेस प्रोड जमाने से एक कदम आगे सिटी ब्रोड बैंड, जमाने से एक कदम आगे थोई ए फर्याद निचौब तर इतं दोentes ब्रेक बच्छा बदानों सौगाचे कारेकरम अती थी माँ एलेगे गेस्ट अब दडे माँ ना दर्श्रक में दरो आजे स्टूडियो माँ आ कारेकरम माँटे हाजर छे राजी मीस्तर जी राजी मीस्तर जी के जो अमदाबाद डिवीजना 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 राजी जी ब्रेक से पहले हमारी बात हो रही थी कि क्या सुरक्सा के मामने वापने बजा कि मैटन डिटेक्टर रही लेकिन ये संभव इतना नहीं है इस्टेशन पर हमने करीब 22 केमरे लगाए हैं और उसको हम लोगे कंट्रोल रूम से वाच करते हैं और उस पर हर समय एक आदमे जनाद रहता है अर्पियव का लेकिन जैसा मैंने आपने बताया कि बहुत सी बार इस संभव नहीं है लेकिन जहां तक संभव है हम कोशिश करते हैं कि कोई इस परकाज में लेटना दुबरा ना हो राज़े जिए खास करके एक प्रियोडिकल एक क्विश्चन हर एक रेल्वे स्टेशन पर या तो हर एक डिविजन पर हर एक जिगा पर उठता है कि रिजर्वेसन के मामले में पैसेंजरों को बहुत दिखत होती है और उसमें भी खास करके जो एजेंट होते हैं बोगस एजेंट वो बहुत सक्रियव होते हैं उनका नेटवर्क भी इतना है ऐसे आक्षे भी किये गए हर एक डिविजन पर की रिल्वे डिपार्टमेंट के ही कई अधीकारी उनके साथ जूड़े होते हैं उनकी वज़ा से जो रियल पैसेंजर है जिनको जाना है उनको सही वक्त पे सही ट्रिजर्वेसर नहीं मिलता है इसके लिए एमदाबाद डिविजन ने क्या क्या इंदाम की हो देखे सबसे पहले तो हमने ये किया है कि जो हमारे पैसेंजर इसेंजर सिस्टम्स हैं इसमें एम्दबाद स्टेशन के उपर हैं, इसके अलावा मणी नगर में हैं, सदाग्राम में हैं, सावरमती स्टेशन पर हैं इस तरह जो हमारे एम्दबाद स्टेशन के आसपास के PRS हैं, उस पर हमने RPF की गश्ट पढ़ाई हैं और plane close में भी हम लोग आदमी रखते हैं, और समय समय पर जो लोग क्यूब में कड़े होते हैं, उनको चेक करते हैं, कि वो कोई टाउट्स तो नहीं हैं, अगर टाउट्स होते हैं, तो उनको पकड़कर के हम लोग अपने कानून के हिसाब से उनको डील करते हैं इसके अत्रिक सबसे बड़ी बात यह है, कि जो हमारा genuine passenger है, उसको कई बार पूरी information नहीं होती है, कि आज train में कितने अत्रिक डिब बे लगे जाने वाले हैं, उससे क्या है कि वो wait listed होता है, तो वो अपने reservation को cancel करा देता है, और इस information का फायदा कई टाउट्स लेते हैं, कि यात्रिक से पैसा ले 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 हैं, और हम उसमें जो डिबा एक्स्टा लगा रहे हैं, उसकी जानकारी चुकि यात्री को नहीं होती है, तो उसका फायदा जो है टाउट उठाने ही कोशिच करते हैं, तो इसके लिए हमने इस उनिश्चित किया है, कि जो हमारे एक्स्टा प्रस के कंप्यूटर सिस्टम में फीड कर दे रहे हैं, उसको फीड करने से यह है कि जब यात्री उसको अपना रिजर्वेशन चेक करेगा, तो उसको अपना रिजर्वेशन पिखाई पड़ेगा और वो यात्र कर सकेगा, इसके अधरी हम लोग स्टेशन पर खूब अनौ इसके जब यह जब दे रहे हैं, उसको इसके आधरी हैं, उसको अधरी पर देखे शुटर किया रहे हैं, तो अधरी हम लोग स्टेशन पर तो पर पहले जो सफाई की बात चले थी, कि सुचता अभियान अपधी पूरे जोर शोर से हरेक आपके डिविशन की तिन विशेसन क्या किया गया है क्या पिरियोडिकल किते हैं टाइम के बाद क्या-क्या चीजे सफाई में या तो अगर किसे ने चूक की तो उनके उपर अपने स्टेप्स लिए ऐसा कोई विशेश कोई साधन अगर अपने बसाय हो जिससे जल्दी और अच्छी सफाई हो पाए एक तो यह है कि जो हमारी रेल्वेल लाइन हैं स्टेशनों पर वो प्राया गंदी हो जाती है क्योंकि लोग शौचाले का प्योग कर लेते हैं जब गाड़ी स्टेशन के उपर खड़ी हो है इसको ठीख करने के लिए हमने यह सुनिश्चित किया है कि हमारे जिव मिजर स्टेशन से हैं इसके उपर अधिक से लाइनों पहें कॉन्ट्रीट का एपरंड हो, कॉन्ब्रीट का एपरंड लगाने से फाइदा यह होता है, कि उसको हम हाइप्रसरजट से रोज उभे साफ कर देते हैं, ट्रेंग के जाने के बाद उसको तुंचा करते हैं, तो कोई भी घंद की वहानी पड़ी होती है, इसमें या अत्रियों को असुद्दा हो या दुरगंद आये या उसमें मक्हिया आ दिया है तो CCA PRIN लगाने में हमने विशेश जोड दिया है अभी हम लोगों ने platform number 2 में CCA PRIN को extend किया है अभी platform number 4 परकार चल रहा है और इस वर्षी अभी अगले मेंने से हम लोग platform number 1 को कुछ दिनों के बंद करेंगे और CCA PRIN उसमें लगाएंगे इसके अत्रिक्त हम लोगों ने जो मीटर के इस साइड है हमारा platform number 11-12 वहाँ पर भी मिट्टी जमा रहती है और जो गंद की बैदा होती है उसको हटाने में काफी असुद्दा होती है तो वहाँ पर हम लोग CCA PRIN लगा रहे हैं इसके अत्रिक जो हमारी लंबी दूरी की गाड़ियां है उसमें प्राया दिखा गया है कि वो 6-8 गंटे बाद उसका ट्वालेट बहुत खराब हो जाता है तो हम लोग ने एमदाबाद इस्टेशन पर एक clean train station चुब किया है इसमें हमने एक ठेके पर हम लोग करवा रहे हैं इसको पांच बच का हमने ठेका दिया है और बहुत अच्छी फर्म है जिसको आप जनते ही है मैसल्स यूरेका फोक्स को यह हमने ठेका दिया है इसको तो इस्टरह से थूर्ट्रेंस है उसमें हम सफाई सुनिश्चित कर रहे हैं जहां तक प्लेटवाम की सफाई का सवाल है यह इसमें प्लेटवाई के लिए हमारे बहुत कड़े आदेश है जो हमारे डिपार्टमानल स्टाफ है उसको साफ करेगा और अगर उसमें वो कोई लापरवाई बदते हैं तो हम उनको DR एक्षिन के अंदर टेक अप करते हैं और यहां तक सफाई का सवाल है हम यह भी चाहते हैं कि हमारे जो ट्रैबलिंग पब्लिक है उसको हम थोड़ा जाक्रित कर सकें इससे वो गंदगी ना बचाए हम लोग यहां पर कुछ डस्विंस लगाने जा रहे हैं और इस्पीटून्स लगाएंगे बड़ी संख्या में ज उसकार से बहुत सारे हम लोग ने कदम उठाए हैं लेकिन जैसा है जानते हैं कि यह सफाई जो है यह कंटिनियूस ट्रॉसेस है कभी भी हम नहीं कह सकते कि पूरी तरह साफ हो गया हर बोस हर शिफ्ट में हमने उसको साफ करना होगा जिसके लिए हम अपने कर्मचारियों को सब्सक्राइब करना है कि जिस तरह से आपके कर्मचारी यहां पर सफाई के लिए काम करते हो रही है निरंतर चरने वाली प्रक्रिया है लेकिन साथ-साथ अगर जो भी पैसंजर्स या तो आने वाले जो भी विजिटर्स है वो भी उतना साथ साकार दे तो बहुत अच्छा एक निटन क्लीन प्लाइटफर्म या तो स्टेशन मिल सेता है दर्शा कि अच्छा चाओ राकी शुपरा तो ले लिए पिला नहां दुपरेगा जमाने से कदम आगे ना, सिटी केबल अपरेटर्स अलसो प्रवाइट इंस्संट ब्राद्बैन कनेक्टिविट जमाने से एक कदम आगे जमाने से एक कदम आगे बेस सर्विस, बेस प्राद्व जमाने से एक कदम आगे शीटी को आगे हमेशा आथ के साथ चलता रहे है सिटी ब्राद्बैन, जमाने से एक कदम आगे वारे तुमी निल्दा जर्मेवलों एक पर व्यक्ती हो नहीं हो। वह उत्वा प्रुदा घ्रविटीन ने जुप। नी जुप तरी तन भीगे। आपने स्वच्चता के बारे में तो बात किया कि सफाई अभियान अपकी दंतर की और से पूर जोर से चल रहा है लेकिन एक दूसरा सवाल है, हर वक्त यह सवाल आता रहता है कि खास करके कुलियों, कुली जितने भी है उनकी कही ना कहीं ऐसी दादागिरी हो जाती है 10 दिन, 15 दिन, महीने में एक दो किसे से हो जाती है, जिन पैसे के साथ उनकी अन्बन हो जाती है उस वज़ा से रेलवे तन तरफ बदनाम भी बहुत हो चुका है कुलियों को कंट्रोल में रखने के लिए क्या क्या किया है कुली रेलवे एंप्लॉई नहीं है तो उनको हम लोग किसी भी अपने कानून के मताबिक डील नहीं कर सकते हैं लेकिन अगर वो कुली बर्दी नहीं पेने हुए है या अपना बैज नहीं लगाए हुए है तो हम उसको अगर स्टेशन पर क्रिसी भी गति विद्य करते हैं तो हम उसको फाइन जरूर करते हैं और कई बार उसका बिल्ला भी छीन गया जाता है इसके अत्रेक्त अगर आर्पीएफ का स्टाफ ये देखता है कि कोई पुली इन सब गति विद्यों में कार रहत है तो हम उसको जरूर उसके ख्लाव करवाई करते हैं और जैसे मैंने आपको बताया कि हम लोग अपनी गाड़ियों को आजकल बंद वस्था में प्रेट फॉर्म पर ला रहे हैं तो कि पहले इस पेडार की शिकायत थी कि पुली उसमें पहले से गुस जाते हैं कोली की गलती के वज़ा से कोई परेशैन ना हो लेकिन अगर कुछ भी होता है तो अगर शिकायत करनी होती गहें बहुत सारे सवाल यह आते हैं अगर रेलेवश दर्बाट पर किसी को तकलिफ है तो शिकायत कहां करें उनकी ये भी कहना है कि अगर शायद हम जाते हैं तो बोलते हैं ये हमारे डिपार्टमेंट नहीं आता है आप यहां जाएए तो आप प्लीज ये जरह हमारे वियोर को बताइए कि अगर रेलवे डिपार्टमेंट से खास करके अमधाबाट डिविजर में अगर किसी भी पैसेंजर को या तो विजिटर को अगर कुछ भी तकलीफ है कुई शिकायत है तो कहां जाके अपनी शिकायत दर्श करा है तो ग्रहाकों को शिकायत दर्श कराने के लिए हमारे तंथ में बहुत सारी सुधाय उपलब्द हैं हर ट्रेंट पर गाड के पास एक कम्टेंट भूग रहती है हर स्टेशन पर स्टेशन मास्टर के पास एक कम्टेंट भूग रहती है इसके अत्रेट जो बड़े स्टेशन से महाँ पर राजबत्रत अधिकारियों को स्टेशन मेनेजर के रूप में लगाया गया है अगर किसी राहक को किसी पतार की उसे मस्रा होती है तो वो स्टेशन मेंजर से जापर की मिल सकता है अपनी कम्प्लेंट वो मौकिक रूप से लिक alcohol से गे शकता है इसके अद्रेक्ट जहां तक सफाई और स्टेशन संबन्धी शिकायतों का मामला है उसमें प्राया हमारे Senior Divisional Commercial Manager DRM Office को वो शिकायद भेज सकता है या अव्यक्ति का दुरूप से अथवापत्र के मात्यम से वो DRM को कम्टेंट भेज सकता है इसके अधरिक्त हमारे जो additional DRM's हैं उनको हम लोग director public revances भी कहते हैं वो उनको directly चिठी लिख सकता है तो इस विशे में हम ग्राहकों को समय समय पर announcements के मात्यम से और posters के मात्यम से बताते हैं कि आपको जहाँ complaint आप दे सकते हैं और जहां तक शिकायद लिखने का सवाल है जहां जहां हमने शिकायद भुस्टे के रखी हैं अगर कोई ग्राहक अपनी कोई complaint हमें देता है तो हम लोग उस पर शिकायद की तो बात है बहुत कर ली लेकिन अभी आने वाले दिनों में development क्या क्या होने जा रहा है जैसे कि Western Railway में इंडियन डेल में और खास करके एहमधाबाट डिविजन में और आने वाले दिनों में जैसे कि ट्रेंड क्या बढ़ानी है आपकी तरफ से कोई परस्ताव रखा गया हो या तो रेले डिपार्टमेंट की और से अगर कोई ट्रेंड बढ़ाने की खास करके मुझे पुछना है कि एहमधाबाद मुंबई के बीच में जहां पे बहुत ट और अभी एक कोश्टी भी है जिसमें सभी जोन्स के जनरल मेंटर्स को बलाया गया है रेल मंत्राले में उसमें बात हो रही है कि एक हाई स्पीड कोरिडोर बनाये जाए एमधाबाद और बंबई के बीच में जिसमें ट्रेने तीन घंटे में ये पानसो किलो मेंटर की दू गुट्स ट्रेन और पैसिंजर ट्रेन दोनों साथ साथ चलती है इसले दो वर्ष पहले ये निर्ने लिया गया वेल मंत्राले में कि गुट्स के लिए अलग से ट्रैक बिचा आए है उसको अमनों डेडिकेटिट फ्रेट कोरिडोर कहते हैं जो बंबे से चल करके एहमधाब और दादरी तक जाएगा ये दिल्ली के पास में जगए है तो अगर हमारा एक फ्रेट कोरिडोर अलग से बन गया तो सभाविक है कि जितनी हमारी फ्रेट की गाड़िया है वो उस ट्रैक पर जाएगी और जो कैपैसिटी उस से रिलीज होगी बाकी ट्रैक पर उस पर अत्र ये ऐसा है कि इस वर्ष भारती रेल में हमारे माननी मंत्री जी ने एनाउंस किया है बजट में कि 19 स्टेशनों को वर्ट क्लास स्टेशन बनाया जाए उसमें एहम्दबाद मंदल का एहम्दबाद स्टेशन भी शामिल है इस योजना के इंतगत इन स्टेशनों पर करीब अधिक सुधा है प्रदान की जाएंगी जिससे वो एक विश्च सरी स्टेशन बन सके लेकिन अभी इसकी रूप डेखा मंत्राले में बन रही है और जब वो रूप डेखा बन करके हम लोगों को एडवाईज होगी तो हम उस पर कामशालों करें ये कब तक कोई डेडलाइन जाने इसकी दिया है दो साल, पास साल मैं समाजता हूँ कार शुक्त हो जाना चाहिए दो साल और तीन चार साल पे कंप्रीट हो जाना चाहिए लेकिन अभी जो कि उसकी पुरी रूप डेखा नहीं आए है तो मैं उस विश्यमें आपको दर दजानाने बतावाईगों आने जेनों लाब महतम पैसेंजरों ले ते उपन रेले मंद्रा लेने और बहुच बहुचा स्टेसनों मा पहलू हा साइबर काफे मानुई कंदराद मा बढ़ जे राजी आप मुझे एक तो साइबर काफे में क्योंकि सीट्स अभी काम है वहां पर जो भी आते हैं वहां पर तो फाइव कंप्यूटर स्पीसिस लगे हुए और एटीम भी काम है तो क्या उसके बढ़ाने के बारे में क्या सुच रहा है जहां तक एमदाबाद स्टेशन के साइबर केफे का सवाल है वह ठीक ठाक चल रहा है और उसमें काफी लोग उसका प्रियोग कर रहे हैं अभी उ स्टेट बैंक और दूसरे बैंक और दौरा लगाई जा रहे हैं इसको भी हम समझते हैं कि जून के प्राराम तक हम लोग इस एटिम को लगा लेंगे पूरे मंदल पे हम इस वर्ष में 30 एटिम लगाना चाहते हैं और मैं समझता हूँ कि दिसंबर 2007 तक हमारी 30 एटिम सारे म मंदल में उपलक्त हो जाएंगा राजी जी वक्त बहुत कम है हमारे पास क्योंकि अगर आप से बात की जाए और रेलवे मंदल ये मलब खास करके एमदवाद डिविजन में क्या क्या आने वाले प्लानिंग है लेकिन शॉर्ट में भी आप पैसेंजर को क्या मैसित देना च कोशिश है कि पैसेंजर्स को अधिक सधिक सुधाज दी जाए इसके लिए गांदी नगर स्टेशन निया बन रहा है एक गांदी नगर से कलोलोगर के नई डाइन बन रही है कुछ प्लेटफॉर्म्स हैं जैसे एहम्दवाद स्टेशन पर नौ और समपा जो अभी मीटर गे अहती मुलाकात राजीव मीस्टर साथे गांदावाज डिवीजन ना डिवीजन रेल्वे मैनेजर अने खुबज घणीवधी जानकारी तेमना पानो प्रायतना गरों तेमनू एपन के हुए तुक आवनारा दिवस्वनीन दे रेल्वे तंतर दोरा घणा बदा चिंजिस प कि अरुमीन इंदा जर्मेलों एक बन व्यक्ति एओन एओनेगोर की जह नास्तिव हो एंडीजर ना स्थी जानकारी तावरादा फार्यात परेंगोर तो यह फरीयात नीच वापटारी तलिवीजन तुक आवरूराती जो कुछ फ्यात बरेंगोरों के अलने जो झाल झाल